जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। शोएब अख्तर की बेइज्जती वाला मामला तो आप लोगों को याद ही होगा, जिसमें कि एक लाइव शो में एंकर ने शोएब अख्तर को कह दिया था कि तुम यहाँ से दफ़ा हो सकते हो। मतलब आप ज़रा इस बात को समझो कि शोएब अख्तर जिस तरह का खिलाड़ी रहा है अपने देश में, उस खिलाड़ी से वहाँ का एक न्यूज़ एंकर मतलब वो ऐसे बोल दे कि तुम यहाँ से बाहर निकलो, क्या हश्र होगा। ऑब्वियस सी बात है, इसके बाद शोएब अख्तर ने भी बहुत सही कदम उठाते हुए उस शो में से, लाइव शो में से ही जाने का फैसला कर लिया था कि भैया मैं यहाँ से रिज़ाइन करता हूँ, और वो उठ के चले गए थे। लेकिन अब ये मामला तुल पकड़ता जा रहा है। ऑब्वियस सी बात है, तुल पकड़ना ही था, क्योंकि शोएब अख्तर का ऐसा करने के बाद से उनके सपोर्टर लगातार पीटीवी, जो कि पाकिस्तान का एक सरकारी टीवी चैनल है, उसको टैग करते हुए ट्विटर के ऊपर बोलने लगे थे कि भैया जो तुम्हारा एंकर है ना नोमान, उसकी ज़रा छुट्टी कर दो अब, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो शोएब अख्तर की इस बेइज्जती के कारण हम आपकी छुट्टी करवा देंगे। ऑब्वियस सी बात है, इस प्रकार के एक्शन का रिएक्शन तो होना ही था, लेकिन हुआ कुछ अलग, मतलब ज़्यादा अलग तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत अलग ऐसे हुआ कि कोई बहुत बड़ा कदम तो नहीं लिया गया, लेकिन हाँ कदम ऐसा लिया गया कि थोड़ा बहुत तो असर पड़ेगा। मतलब कि एक जांच कमेटी बनाने की बातचीत चल रही है और भी कई चीज़ें हैं जो निकल कर बाहर आई हैं। रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से मशहूर पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज शोएब अख्तर को पीटीवी ने Ban कर दिया है। उन्हें अभ्यस्त बताकर लाइव शो से बाहर निकालने वाले एंकर नोमान नियाज़ पर भी पाकिस्तान के सरकारी टीवी ने एक्शन लिया है। चैनल ने जांच पूरी होने तक दोनों को ऑफ एयर करने का फैसला किया है। हालांकि लाइव शो से निकाले जाने के बाद शोएब अख्तर ने इस्तीफा दे दिया था, फिर ये ऑफ एयर वाली बात क्यों आ रही है, ये हंसाने वाली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक पीटीवी ने फैसला किया है कि इस मामले की जांच पूरी होने तक दोनों किसी भी शो में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। माना जा रहा है कि इस मामले की जांच कर रही कमेटी ने ही दोनों को हटाने की सिफारिश भी की है, लेकिन शोएब अख्तर तो जहां तक मुझे पता है वो पहले ही हट चुके हैं। इस मामले में फिर शोएब अख्तर ने पीटीवी के फैसले को हास्यास्पद करार दिया। उन्होंने कहा, मतलब the nation के जो ट्वीट था उसको रिट्वीट करते हुए उन्होंने कहा कि वैसे ये काफ़ी ज़्यादा हंसाने वाला है, मैंने दुनिया भर में 220 मिलियन पाकिस्तानी और अरबों के लोगों के सामने इस्तीफ़ा दिया था, पीटीवी पागल है क्या, वे कौन होते हैं मुझे ऑफ एयर करने वाले। ऑब्वियस सी बात है, जब इंसान ने पहले ही इस्तीफ़ा दे दिया है तो फिर आप उसको क्या समझ रहे हो। दरअसल बीते मंगलवार मतलब 26 अक्टूबर को टी20 वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच मैच खेला गया, जिसमें पाकिस्तान ने जीत हासिल करी। इसी के बाद पीटीवी के विशेष प्रसारण गेम ऑन है के दौरान अख्तर और नियाज के बीच बहस हो गई। हुआ ये कि शो के होस्ट नियाज ने अख्तर से पूछा कि क्या पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड के खिलाफ चेजिंग में कोई गड़बड़ी की, लेकिन अख्तर उनकी इन बातों से सहमत नहीं हुए और एंकर के सवाल को नज़रअंदाज कर दिया और तेज़ गेंदबाज हारिस रऊफ के बारे में बात करने लगे। अख्तर ने पूर्व टेस्ट तेज़ गेंदबाज की ओर इशारा करते हुए कहा कि ये वो व्यक्ति है जो सभी श्रेय का हकदार है, ये लाहौर कलंदर्स का था जिसने हमें हारिस राउफ दिया। नज़रअंदाज किए जाने से चिढ़े नियाज़ ने अख्तर पर बदतमीज़ी का आरोप लगाया और उन्हें शो छोड़ने के लिए कह दिया। नियाज़ ने कहा कि आप थोड़े असभ्य हो रहे हैं, मैं ये नहीं कहना चाहता, लेकिन आप ज़्यादा ही ओवर स्मार्ट हो रहे हैं, तो आप यहाँ से जा सकते हैं। मैं इसे ऑन एयर कह रहा हूँ, तो आप यहाँ से निकल ही जाइए। इससे पहले कि अख्तर को जवाब दे पाते, नियाज़ ने ब्रेक ले लिया। हालांकि इसके बाद जब फिर से शो शुरू हुआ तो शोएब अख्तर ने अपना इस्तीफ़ा दे दिया और मामला कहीं से कहीं तक भी ठंडा पड़ा नहीं था।
तो ऑब्वियसली बात है, अब ये मामला जो है काफ़ी ज़्यादा तुल पकड़ता जा रहा है। शोएब अख्तर ने जांच समिति के सामने जाने से ही मना कर दिया, जिस प्रकार की रिपोर्ट सामने आ रही है। तो अब देखते हैं ये मामला कहाँ तक जाता है, किस हद तक जाता है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।